रो रहे हैं आप?
दोस्तों, विष्णु प्रभाकर Gaon Wale Reporter का आप सभी को नमस्कार है। मुहर्रम में एक ऐसा त्यौहार है जिसमें मुसलमान भाई इस त्यौहार का सालों से इंतज़ार करते हैं और यहाँ की इसकी तैयारी मुहर्रम खत्म होने के तुरंत बाद यानी एक साल पूर्व से ही इसकी तैयारी होने लगती है। मुहर्रम पैगंबर मोहम्मद के नवासे इमाम हुसैन और उनके बहत्तर साथियों की शहादत की याद में मनाया जाता है। एक तरह से यह मातम मनाया जाता है, उनको याद किया जाता है, उनके कर्मों को याद किया जाता है और इस्लाम को मानने वाले लोग उनके पद चिन्हों पे चलते हैं। एक ऐसा मामला जनपद कुशीनगर के ग्राम सभा रामपुर गोनहा से आया है। मुहर्रम के पहले ही गांव के लोग मातम मनाने लगे हैं। मातम क्यों मनाने लगे हैं, उसके पीछे का क्या कारण है, ये हम आपको बता देते हैं। इस गांव में विगत दो वर्ष पूर्व से जो है विशाल भव्य ताजिया मेला का आयोजन किया जा रहा था मुहर्रम के त्यौहार के उपलक्ष्य में। पिछले साल की बात करूं तो पिछले साल भी लगभग सत्तर फुट से ज़्यादा हाइट का भव्य और विशाल ताजिए का निर्माण किया गया था, जहां पे पंद्रह से ज़्यादा दिन तक मेला लगा था। दूर दूर से लोग इस मेला को देखने आते हैं क्योंकि चर्चित मेला होता है, खेल होता है, इनाम होता है और इस्लाम धर्म को मानने वाले लोगों के लिए एक बेहद खास त्यौहार होता है मुहर्रम। और इस बार दूसरे साल भव्य ताजिए का मेला का आयोजन था। इस साल भी पैंसठ फुट हाइट से ज़्यादा की बड़ी और भव्य ताजिए का निर्माण हो रहा था। यह निर्माण विगत छः महीनों से और इसकी तैयारी की बात करें तो एक साल से इसकी तैयारी चल रही थी और छः महीने से कंटिन्यू काम चल रहा था। यानी कह सकते हैं एक भव्य मेले का आयोजन दूसरे साल भी करने की तैयारी थी, लेकिन मुहर्रम के पहले ही गांव वाले मातम में डूब गए। और मातम में डूबने का सबसे बड़ा कारण यह कि प्रशासन द्वारा एक गाइडलाइन आया कि जो ताजिए के हाइट होगी वह 10 से 12 फीट की होगी, यानी 12 फीट के अंदर में ही ताजिए का निर्माण कराना है, उससे बड़ा ताजिए का निर्माण नहीं करा सकते। यह खबर सुनने के बाद गांव के लोग एकदम दुखी हो जाते हैं क्योंकि इसकी तैयारी एक साल से हो रही थी। लेकिन अ, सरकार का एक निर्णय है और निर्णय के पीछे का भी एक बड़ा कारण है। हाथरस में अभी एक ऐसी घटना घटी कि भीड़ भगदड़ सौ से ज़्यादा लोगों की जान चली गई।
इन्हीं सबको मद्देनज़र देखते हुए प्रशासन द्वारा एक गाइडलाइन आया। एक तरह से कहें कि इस गांव में जो ताजिए का मेला लगता है वो हिंदू मुस्लिम एकता के सद्भावना का प्रतीक है, क्योंकि इस मेले में मुस्लिम के साथ साथ हिंदू भाई भी चढ़ भर के हिस्सा लेते हैं। इस ताजिए का जो निर्माण होता है वो हिंदू के खेत में होता है, यानी गांव के जो सिवान में जो मेला लगाया जाता है, खास करके ताजिए का आ, मेले का निर्माण करबला के आसपास होता है, लेकिन यहाँ जो है किसी हिंदू भाई के खेत में होता है। वहीं जब मेला समिति के लोगों से बातचीत करने की कोशिश किया गया, समझने की कोशिश किया गया, तो उनका साफ तौर पे कहना है कि हम प्रशासन की बातों की अवहेलना नहीं कर रहे हैं, हम प्रशासन का सम्मान करते हैं। लेकिन दुख की बात यह है कि एक साल पहले से तैयारी हो रही थी, आखिर प्रशासन शुरुआत में ही इसकी जानकारी क्यों नहीं दी। इस ताजिए के निर्माण में लगभग अब तक पाँच लाख से ज़्यादा का रकम खर्च हो चुका है और अब इस गांव का जो ताजिया है वह जो पैंसठ फुट की तैयारी थी वो पैंसठ फुट का ताजिया नहीं होगा। सरकार की जो गाइडलाइन है उस हिसाब से काम भी करना पड़ेगा, क्योंकि सरकार और शासन पे भी तो एक जिम्मेदारी है। लेकिन गांव वालों का बार बार यही कहना है कि अगर शासन प्रशासन पहले कह दिया होता तो इतना ज़्यादा नुकसान नहीं होता। गांव की औरतें, बुजुर्ग, बच्चे वह मुहर्रम के त्यौहार के ठीक पहले ही यह गांव मातम में डूब गया है। इस पूरे वीडियो पे आप क्या सोचते हैं कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। Gaon Wale Reporter विष्णु प्रभाकर का आप सभी को नमस्कार।